लोग जो है वो कमेंट करने के लिए तैयार हो गए होंगे, जिन्हें तैयार किया जाता है, जिन्हें ट्रेनिंग दी जाती है कि जो भी हमें आईना दिखाने की कोशिश करे, यानी जो भी आईना दिखाने की कोशिश करे उन्हें पहले ही आप आरएसएस, बीजेपी, हिंदू संगठन का घोषित कर दो। जो सबूत आज हम आपको दिखाएंगे नकली अंबेडकरवादियों की, वो आपको देखनी है। उसके बाद आप अपने कमेंट करते रहिएगा। आरएसएस बीजेपी का हमें जो मर्जी कहना है आपको कहिए। आप ये देखें कि professor Ratanlal की इस वीडियो को जो ये बता रहे हैं कि चमारों ने कभी बाबा साहब का साथ नहीं दिया, ये हमारी लाइन नहीं है लिखी हुई है, professor Ratanlal साहब की लिखी हुई है। चलिए देखिए वो वीडियो। गोल मेज कॉन्फ्रेंस चल रही थी तो कैसे उन्होंने ब्रिटिश सरकार को पत्र लिखकर कहा था कि ये हमारे नेता नहीं हैं और हम इनको नेता नहीं मानते, इसलिए इनकी बात को तवज्जो ना दी जाए, यानी सुनी ना जाए बाबा साहब की बात को। पॉपुलैरिटी बढ़ाई जा रही है, कैसे पैसे कमाने का इसे जरिया बनाया जा रहा है बाबा साहब के नाम को। बाबा साहब को पत्र लिख रहे हैं, ब्रिटिश सरकार को पत्र लिख रहे हैं, ये हमारे नेता नहीं है। और आज वो लोग ये कह रहे हैं कि हम अंबेडकरवादी हैं, हम समाजवादी हैं। आप लोग कुछ भी नहीं हो, आप लोग सिर्फ अवसरवादी हो। नमस्कार, मैं sunil anjana Jaagosamaj channel में आपका स्वागत करता हूं। जो वो अपने आप को अंबेडकरवादी कहते हैं बहुत ही कट्टर तरीके से, आज उनका जो नकली चेहरा है, जो नकाब है, वो हम उतारेंगे अपने इस वीडियो के माध्यम से। मैं जानता हूं पहले ही लोग जो है वो कमेंट करने के लिए तैयार हो गए होंगे, जिन्हें तैयार किया जाता है, जिन्हें ट्रेनिंग दी जाती है कि जो भी हमें आईना दिखाने की कोशिश करे, यानी जो भी आईना दिखाने की कोशिश करे उन्हें पहले ही आप आरएसएस, बीजेपी, हिंदू संगठन का घोषित कर दो। पहले ही तैयार हो गए होंगे आप। और लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है भाई, थोड़ा सा रुको, पेशेंस रखो और इस वीडियो को अंत तक देखो, उसके बाद आप कर लेना। मुझे पता है आपको वही करना है जो शुरू में आप करोगे, चेहरा देखते ही, हमारी बातें सुनते ही <laughs> लेकिन थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे आप। मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि आपको भी कुछ ना कुछ इसमें देखने को मिलेगा, सच्चाई मिलेगी और सीखने को मिलेगा। और जो भी आज आज हम आपको दिखाएंगे वो ये हमारा बनाया हुआ नहीं है। जो सबूत आज हम आपको दिखाएंगे नकली अंबेडकरवादियों की, वो आपको देखनी है। उसके बाद आप अपने कमेंट करते रहिएगा। आरएसएस बीजेपी का हमें जो मर्जी कहना है आपको कहिए, क्योंकि आपका संवैधानिक अधिकार है, जो आपको ट्रेनिंग दी गई है आप उस पर खरे रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, मैं देख रहा हूं कि कुछ लोग बाबा साहब का इस्तेमाल करके, कुछ लोग ही नहीं, तकरीबन बहुत बड़ा ये धड़ा है कि बाबा साहब का इस्तेमाल कर करके वो लोग आज धनवान हो गए हैं। आज अपने चैनलों को उन्होंने पॉपुलैरिटी दे दी है, उनके व्यू बहुत ज़्यादा आते हैं, सब्सक्राइबर ज़्यादा हो गए हैं, उनके फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा हो चुके हैं और उन्हें बढ़ाने के लिए वो कैसे इस्तेमाल करते हैं उस महानायक वंशदानी जिन्होंने अपने बच्चों की कुर्बानी दे दी, अपनी पत्नी की कुर्बानी दे दी, अपने आप को खुद को उन्होंने समर्पित कर दिया, जिस वंचित समाज के लिए आज उनके ही आ, कैसे उनका इस्तेमाल करके अपने पैसे कमाए जा रहे हैं और फॉलोवर बढ़ाए जा रहे हैं, ये सब आपको मैं बताऊंगा और सबूत के साथ दिखाऊंगा। आप नकारेंगे, मुझे पता है जिनको ट्रेनिंग दी गई है वो इसको नकारेंगे, लेकिन ये हमारी बनाई हुई नहीं है, ये आप लोगों के ही जो वो लोग हैं वही ये बताएंगे कैसे professor Ratanlal बताएंगे कि चमारों ने कैसे बाबा साहब को धोखा दिया, कैसे उनका साथ नहीं दिया। तो वो Ratanlal जी बताएंगे, हम पूरी वीडियो आपको दिखाएंगे, उसमें सुनना उनकी एक एक बात हुई है। चलिए देखिए वो वीडियो।
तो क्या ये पड़ताल करने की कोशिश कर रहा हूं कि अंबेडकर साहब के ज़माने में क्या स्थिति थी। इसके लिए जो स्रोत का इस्तेमाल हमने किया है वो है अंबेडकर साहब की राइटिंग्स हिंदी वाले वॉल्यूम 39, उसमें 99 नंबर चैप्टर है और पेज नंबर 15 से 17 है, आप जाकर देखिएगा। और इस भाषण का जो अंबेडकर का भाषण है उसका संदर्भ यह है कि 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आने के बाद उस एक्ट के हिसाब से पहली बार 1937 में जो प्रांतीय मंडल हैं, प्रोविंशियल असेंबली के लिए चुनाव हो रहे थे, डॉक्टर अंबेडकर ने इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी बनाया था और अपने पार्टी के सदस्यों के लिए प्रचार कर रहे थे। तो इसी प्रचार के सिलसिले में 25 जनवरी 1937 को अहमदनगर में उनका कार्यक्रम हुआ। जब वहां पहुंचे तो उनका अद्भुत और शानदार भव्य स्वागत किया। उस डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, स्वागत के डिटेल्स में सीधे उनके भाषण पर आता हूं कि अहमदनगर में अपने जो कैंडिडेट थे उनका नाम था रोहम। रोहम के प्रचार के लिए अंबेडकर साहब ने क्या कहा था वो आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं। उन्होंने कहा कि भाइयों और बहनों, आज की सभा में लोगों की यह अपार भीड़ और लोगों का अनलिमिटेड अपरिमित उत्साह देखकर मुझे आनंद आ रहा है। आप जानते हैं कि आज यह सभा रोहम के चुनाव प्रचार के संदर्भ में है। अपनी पार्टी से जिन उम्मीदवारों को मैंने खड़ा किया है उसके प्रचार, उसका प्रचार करना, उसका मदद करना मेरा कर्तव्य है। इस जिले के महार और मांग लोगों ने रोहम, रोहम का विरोध नहीं किया, यह हमारे लिए खुशी की बात है। लेकिन चमार समाज उनके विरोध में है।
लेकिन आप उनकी फिक्र ना करें, आप उनके उम्मीदवारों को अपना मत, अपना वोट ना दें। यह बात मैं आपसे खुलेआम कह रहा हूं। अस्पृश्य वर्ग के लिए जो हक हमने पाए हैं उनका समूचे अस्पृश्य वर्ग में बंटवारा हो, यही सही बात है। लेकिन चमार समुदाय ने शुरू से कभी किसी काम में मेरा साथ नहीं दिया। इतना ही नहीं, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में मैं जब सवर्ण हिंदुओं से और सरकार से झगड़ रहा था, तब इन लोगों ने पार्लियामेंट में तार भेजे कि अंबेडकर हमारे नेता नहीं हैं, इसलिए उनकी बातें ना मानी जाएं। नासिक सत्याग्रह के दौरान हमारे लोगों पर सवर्णों ने जो ईंट पत्थर बरसाए, उसमें भी चमार शामिल थे, यह भी मैं जानता हूं। इसलिए कहता हूं, सोचिए।
तो देखा आपने किस तरीके से professor Ratanlal ने बताया कि जब वो उन्होंने नई पार्टी बनाई थी और अपने कैंडिडेट को उतारा था तो किस तरीके से चमार समाज ने जो है उनका साथ नहीं दिया। और जब गोल मेज कॉन्फ्रेंस चल रही थी तो कैसे उन्होंने सरकार को पत्र लिखकर कहा था कि ये हमारे नेता नहीं हैं और हम इनको नेता नहीं मानते, इसलिए इनकी बात को तवज्जो ना दी जाए, यानी सुनी ना जाए बाबा साहब की बात को। तो रतनलाल जी ने खूब अच्छे तरीके से समझाया। और अब हम दूसरी वीडियो आपको दिखा रहे हैं कैसे पॉपुलैरिटी बढ़ाई जा रही है, कैसे पैसे कमाने का इसे जरिया बनाया जा रहा है बाबा साहब के नाम को। आप पहले वीडियो देखिए, उसके बाद गौर से देखिएगा कि ये बाबा साहब की ही प्रतिमा है या किसी और के, फिर उसके बाद हम चर्चा करते हैं। तो देखिए वीडियो, ये अच्छी तरीके से आप देखिए, क्या ये बाबा साहब की ही प्रतिमा है जिसे लोग मतलब उसका अपमान कर रहे हैं, उसे जूतों से मार रहे हैं। आपने देखा होगा कि बाबा साहब की क्या उससे आकृति मिलती है? क्या जो बाबा साहब चश्मा लगाते थे या बाबा साहब ने कभी मूछें रखी है? आप पूरी तरीके से उस आकृति को देखिए, क्या बाबा साहब से वो मैच होती है? आप देखिए इस चैनल के मालिक को जो अपने फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए, अपने व्यू बढ़ाने के लिए और रेवेन्यू के लिए जो बड़ा उतावला हो रहा है और इसे बड़ा मजा आ रहा है इसे करने में, पहले उस वीडियो को भी आप देखिए, ये कौन है शख्स जिसने इस वीडियो को अपलोड किया है, देखिए।
हेलो फ्रेंड्स, जय भीम, नमो बुद्धाय। मेरे फेसबुक प्रोफाइल पर उन्नीस हज़ार फॉलोअर्स पूरे हो गए हैं। आज मैंने फिर फेसबुक मोनेटाइज के लिए अप्लाई किया हूँ। अब चौदह दिन के बाद फेसबुक टीम मेरे फेसबुक मोनेटाइज करेगा या नहीं रिप्लाई देगा। तो अगर आप लोग भी ऐसा काम करना चाहते हैं तो रील डालिए, दो तीन चार रील डालिए दिन भर में, तो आपका भी रील वायरल होगा, साठ हज़ार वॉच टाइम पूरा होगा, तब मोनेटाइज के लिए अप्लाई होगा। यही लाइव आना, लाइव भी आना ज़रूरी है। आज यही सब बताना था।
तो देखा आपने इस घृणित मानसिकता के शख्स ने, इस युवा ने, ये बुद्धिजीवी वर्ग से आते हैं और ये लोग जो है इतनी घृणित मानसिकता रखते हैं कि बाबा साहब का इस्तेमाल, जिस बाबा साहब ने अपने बच्चों की कुर्बानी दे दी, अपनी पत्नी की शहादत दे दी और अपने आप को वंचितों के नाम कर दिया और अपनी आहुति तक दे दी, उस दलितों के इस वर्ग के लोगों ने इतनी घृणित मानसिकता के साथ उनका इस्तेमाल करना शुरू कर दिया कि ये जो ऐसे लड़के तैयार कर दिए हैं, ये जो इतने उतावले हो रहे हैं कि ऐसी ऐसी वीडियो रोज डालो। ये कहता भी आपको नजर आ रहा है कि ऐसी ऐसी वीडियो को रोज डालो, तीन चार वीडियो डालो और अपने व्यू बढ़ाओ, अपने सब्सक्राइबर बढ़ाओ, अपने फॉलोअर्स बढ़ाओ और रेवेन्यू आपको आएगा, कमाई आएगी। ये इस तरीके की बात आपको उन लोगों को सिखा रहा है। जिस बाबा साहब ने अपनी कुर्बानी दे दी, अपनी जान तक गंवा दी, उन लोगों को इतनी शर्म हया नहीं है कि उनके नाम को, उनकी प्रतिमा को जो पूजनीय है, उनको वो किस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। ये जो प्रतिमा को जूते मारे जा रहे हैं, ये बाबा साहब की प्रतिमा ही नहीं है। अगर है, जो ये चंद्रशेखर रावण से जो ये बनाया गया है, पेज बनाया गया है, इस पर ये साबित करे कि ये बाबा साहब की ही प्रतिमा है। नकली अंबेडकरवाद दिखाकर लोगों को भावुक कर देते हैं, लोगों में इमोशन पैदा कर देते हैं और अपने आप राज करते हैं और रेवेन्यू कमाते हैं, पैसा कमाते हैं। बाबा साहब के नाम को इस्तेमाल कर रहे हो तुम लोग। अगर तुम्हें पैसा ही कमाना है तो बहुत सारे आपके पास रास्ते हैं, वो करिए ना। क्या सिर्फ एक ही जाति जो है बाबा साहब को मानती है? जनरल लोग भी जो है बाबा साहब का सम्मान करते हैं, माइनॉरिटी के लोग भी, मुस्लिम भी, सिख भी, सब लोग बाबा साहब का सम्मान करते हैं, ब्राह्मण सम्मान करते हैं।
ऐसा नहीं है कि सभी लोग बाबा साहब को नहीं मानते, बहुत से लोग बाबा साहब को मानते भी हैं, उनको अच्छे से प्रेजेंट भी करते हैं, उनकी कहानियों को भी सुनाते हैं, उनके संघर्ष को भी वो बताते हैं। लेकिन आप लोग सिर्फ विशेष एक जाति जो है बाबा साहब को बदनाम करने में और उनके नाम का इस्तेमाल करके अपने आप को सक्षम बनाने में लगी है। मैं धन्य हूं, मैं ऐसे वंचित वर्ग में पैदा हुआ हूं जिन लोगों को बाबा साहब के बारे में ज्यादा नहीं जानकारी। क्यों? क्योंकि ज्यादा जानकारी जिसको होती है वो बाबा साहब के नाम का इस्तेमाल कर रहे हैं, बाबा साहब को बदनाम कर रहे हैं, बाबा साहब को पत्र लिख रहे हैं, ब्रिटिश सरकार को पत्र लिख रहे हैं। ये हमारे नेता नहीं है। और आज वो लोग ये कह रहे हैं कि हम अंबेडकरवादी हैं, हम समाजवादी हैं। आप लोग कुछ भी नहीं हो, आप लोग सिर्फ अवसरवादी हो। आप लोग हर चीज में अपना अवसर ढूंढते हो। आपको किसी भी वादी से या अंबेडकरवाद से, आपको समाजवाद से, आपको किसी भी भाईचारे से कोई मतलब नहीं है। आप जिस मर्जी पर टिप्पणी कर देते हो, आरोप लगा देते हो और उसे देशद्रोही घोषित कर देते हो। आरएसएस, बीजेपी, हिंदू संगठन, मोमडन, मुस्लिम संगठन, ये संगठन, वो संगठन, आप लोग पता नहीं क्या-क्या आरोप लगा देते हो जो आपको आईना दिखाने का काम करते हैं। आपने पूरी वीडियो नहीं देखी लेकिन कमेंट आपने लिखना शुरू कर दिए होंगे, मैं जानता हूं, आप लिखिए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से, लेकिन आपको आईना हर बार दिखाया जाएगा और सबूत के साथ दिखाया जाएगा। आपने बुद्धिज्म को इतना बदनाम कर दिया, इतना बर्बाद कर दिया। बुद्धिज्म में क्या आप सिर्फ एक ही जाति है, एक ही जाति मानती है? बुद्धिज्म को मैंने देखा है कि ब्राह्मण, बनिया, क्षत्रिय, सिख, मुस्लिम, हर लोग उसको प्रेरणादायक मानते हैं, उसे एक स्वाभिमानी मानते हैं, लेकिन उसे इतना बदनाम कर दिया। मैं ये इसलिए कह रहा हूं क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में आपको सबूत के साथ दिखाऊंगा। मैं जो, जो नकली बौद्धिस्ट है उनकी मैं दिखाऊंगा, आपको सबूत के साथ पेश करूंगा अभी नेक्स्ट वीडियो में। इनको नंगा करना, इनको आईना दिखाना, ये हमारा प्रथम हमारा कार्य है और हम इसे दिखाएंगे। अगर हमारी जान भी चली जाए तो भी कोई गम नहीं, लेकिन ऐसे लोगों का पर्दाफाश हम जरूर करेंगे और सबके सामने, पूरे भारत के सामने, पूरी दुनिया के सामने इनका असली चेहरा लाएंगे, नकली नकाब को उतारेंगे।